रीवा में हैजवा का कहर सिर्मौर ब्लाग के माड़ा के बाद तिल्खन, हिनाटा वा सौर पांसोर गाओं में उल्टी दस्त से 25 बीमार चार की मौत रीवा जिले के सिर्मौर ब्लाग के गाओं में उल्टी दस्त का कहर जारी है मारवादिवासी बस्ती में कहर बरपाने के बाद हैज़ा आसपास की गाउं तक पहुँच चुका है सुत्रों की माने तो तिलखन हिनातवा सौर पांसोर सट गाउं में उल्टी दस्त से 25 से जादा लोग बीमार हैं इसमें आधा दर्जन लोग रीवा के निजी अस्पताल में उपचार ले रहे हैं वहीं दो दर्जन से ज़्यादा मरीजों को सिबिल अस्पतार सिर्मार में भरतिकर उपचार दिया जा रहा है हाला कि संजे गांध इस्पता और रीवा में इलाज कराने गई तिल्खन गाउं की एक महीला की मायके में मंगलवार की रात मौत होने से जिले भर में हरकंप मच गया है अब तक मरने वालों का आकड़ा चार हो गया है इनकी हो चुकी है मौत सिर्मा और BMO डॉक्टर प्रशांद शुकला ने बताया कि 10 जून को आकाश कोल निवासी माडव आदिवासी बस्ती की SGMH में उल्टी दस्त के बाद मौत हो गई थी जबकि 11 जून को कुशुम कली और 12 जून को सुगनी कोल माडव आदिवासी बस्ती की गाउं में बुढ़ापे के कारण नेचरल से प्राण मितल गए थी इसी तरह उल्टी दस्त के बाद रिवा के SGMH लाज कराने गई सुश्रीला कोल पती राजदूद कोल निवासी तिलखन स्वस्त होने के बाद कंसरिया गाउं माई के चली गई लेकिन 14 जून को सुश्रीला कोल ने दम तोड़ दिया है माड़ों में राहत तिलखन निनादवसार ने बढ़ाई टेंशन स्वास दिकार्यों ने बताया कि माड़ों गाउं में अब राहत है जबकि तिलखन गाउं में आठ मरीज सामने आये हैं जिसमें पूजा कोल, छोटी कोल, महल कोल, सरस्वती कोल, दिलीब कोल, अर्जन कोल और अंश कोल में उल्टी दस्त के लक्षण मिले हैं, वहीं हिनोता गाउं में 12 मरीज सामने आये हैं, जिसमें अजीद कोल, सुकवरिया कोल, संगीता राबत, मोहिनी कोल, साक्षी कोल, रिलाबती कोल, ओम कोल, आज में लक्षण मिले हैं, जबकि 656 गाउं और बोलवधा ग में दाखिल कराया जाएगा, साथ ही आदिवासी बस्ती के कुए में डेचिंग पाड़र का च्रकाव कर पानी का सैंपल भेजा गया है, सभी को ताजा भूजन करने की सलाह दी गई है, दवा है कि ज़्यादा तर लोग खान पान में ध्यान नहीं दे रहे हैं, इसलिए पान काल संदेश, नई ख़बर पाने के लिए आप चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें